नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में दसवीं व बारहवीं की परीक्षा पर इस सप्ताह हो सकता है निर्णय। झारखंड में भी दसवीं तथा बारहवीं बोर्ड की परीक्षा को लेकर इस सप्ताह निर्णय हो सकता है। उम्मीद की जा रही है कि राज्य सरकार इस पर केंद्र के निर्णय के साथ जा सकती है। अभी तक बारहवीं परीक्षा को लेकर केंद्र के निर्णय का इंतजार किया जा रहा था। बता दें, अब केंद्र द्वारा सीबीएसई बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा रद्द करने के निर्णय के बाद मुख्यमंत्री Hemant soren की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में इस पर चर्चा होगी तथा यहाँ भी आवश्यक निर्णय लिया जाएगा। बता दें, इस बाबत पूछे जाने पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने कहा कि मंगलवार को शाम में केंद्र का निर्णय हुआ है। विभाग केंद्र के विस्तृत दिशा निर्देश का इंतजार कर रहा है। झारखंड की राजधानी रांची समेत अन्य जिलों में मेघ गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना है। वज्रपात के कारण किसान समेत अन्य लोगों को सावधानी बरतने की अपील की गई है। मौसम केंद्र रांची के अनुसार राजधानी रांची के अलावा हजारीबाग, बोकारो, रामगढ़, गुमला और सिमडेगा जिले के कुछ क्षेत्रों में गरज के साथ बारिश होगी। बता दें, तीन जून को राज्य के कुछ स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। बता दें, छः जून को राज्य के दक्षिणी भाग, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा। वहीं सात जून को राज्य के दक्षिणी तथा मध्य भागों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। विनय कुमार चौबे बने सीएम हेमंत के सचिव। वरीय आईएएस अधिकारी विनय कुमार चौबे झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant soren के सचिव बनाए गए हैं। इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। विनय कुमार चौबे पूर्व के पदों पर भी अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे। बता दें, चौबे अगले आदेश तक अपने कार्यों के साथ नगर विकास एवं आवास विभाग के सचिव, जुड़को के प्रबंध निदेशक, ग्रेटर रांची विकास एजेंसी के प्रबंध निदेशक, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के सचिव एवं उत्पाद आयुक्त के साथ साथ झारखंड बीवरेज कॉरपोरेशन के प्रबंध निदेशक के अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे। ऑनलाइन परीक्षाओं में नकल का खतरा, झारखंड राज्यपाल। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने कॉलेजों में हो रही या होने वाली ऑनलाइन परीक्षाओं में नकल की संभावनाओं को लेकर चिंता व्यक्त की है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान में कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए विद्यार्थियों के सत्र नियमितीकरण हेतु ऑनलाइन क्लास ही विकल्प दिख रहा है, लेकिन इस क्रम में यह भी ध्यान रखना होगा कि बच्चों में नकल की कुप्रथा विकसित न हो। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय परीक्षा लेने की दिशा में ऐसा प्लेटफॉर्म या सिस्टम विकसित करे जिससे विद्यार्थी नकल न कर सके। झारखंड में सरकारी स्कूल के बच्चों को घर पर मिलेगी किताबें। झारखंड सरकार के आपदा प्रबंध विभाग ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से दस तक के विद्यार्थियों को डोर टू डोर किताबें पहुंचाने की अनुमति दे दी है। इसके बाद विभाग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को इसकी जानकारी देते हुए बच्चों के घरों में पहुंचाने की व्यवस्था करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। बता दें, इसमें कोविड से संबंधित दिशा निर्देश का अनुपालन किया जाएगा।
सीएम हेमंत ने इंटरनेट मीडिया को बनाया जन भागीदारी का जरिया। मुख्यमंत्री Hemant soren ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण करने के साथ ही इंटरनेट मीडिया, फेसबुक और ट्विटर को जन भागीदारी का सशक्त जरिया बनाया है। वे संक्रमण का कालखंड हो या कोई समय, मुख्यमंत्री आपकी है सरकार, साझा करे सरोकार के मंत्र को त्वरित समस्या समाधान का तंत्र बनाकर चल रहे हैं। बता दें, इंटरनेट मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से प्राप्त सूचनाओं के आधार पर हर जरूरतमंद तक मदद पहुंचाने के लिए मुख्यमंत्री अधिकारियों को निर्देश देते रहे हैं, जिसका सीधा लाभ लोगों को मिला है। 2020 के संक्रमण के दौर में तो मुख्यमंत्री ने ट्विटर के जरिए सबसे अधिक प्रवासी श्रमिकों और छात्रों को मदद पहुंचाई है। झारखंड के हर पंचायत में मुख्यमंत्री दीदी किचन। कोरोना वायरस महामारी की दूसरी लहर के कारण देश के विभिन्न भागों में लगाए गए लॉकडाउन के कारण उद्योग धंधे बंद हैं। इस कारण दूसरे प्रदेशों से कामगार झारखंड वापस आ रहे हैं। इसे ध्यान में रखते हुए राज्य की हेमंत सरकार ने पहल की है। इसके तहत प्रदेश के हर पंचायत में जरूरतमंदों को निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री दीदी किचन योजना की शुरुआत की जाएगी। इसी माह जून के प्रथम सप्ताह में करीब चार हजार पंचायतों में यह योजना शुरू की जाएगी। सीबीएसई व आईसीएसई की तर्ज पर झारखंड बोर्ड की बारहवीं परीक्षा रद्द करे अभिभावक संघ। झारखंड अभिभावक संघ की ऑनलाइन बैठक बुधवार को अजय राय की अध्यक्षता में हुई। एसोसिएशन ने सीबीएसई व आईसीएसई बोर्ड की परीक्षा रद्द करने के फैसले को ठीक बताते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा, पीएम ने अभिभावकों की पीड़ा को समझे। बैठक में शामिल सभी सदस्यों ने झारखंड सरकार से मांग की है कि जिस तरह केंद्र सरकार ने सीबीएसई व आईसीएसई की बारहवीं की परीक्षा कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को देखते हुए रद्द किया है, उसी तरह jac board भी बारहवीं की परीक्षा रद्द करे। सीएम हेमंत ने कोरोना टीके की दूसरी खुराक ली। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant soren और उनकी पत्नी ने बुधवार को कोविड नाइन्टीन के टीके की दूसरी खुराक ली। इसके बाद सोरेन ने कहा कि उनकी सरकार का प्रयास है कि सभी लोगों का जल्द से जल्द टीकाकरण हो जाए। मुख्यमंत्री सोरेन ने अपने आवास पर कोरोना टीका की दूसरी खुराक ली। उन्होंने ट्वीट कर कहा, मैंने कोविड नाइन्टीन का दूसरा डोज आज ले लिया है। उम्मीद करता हूं कि आप सब भी टीकाकरण कार्यक्रम का हिस्सा बन रहे होंगे। झारखंड में 532 नए केस मिले हैं। झारखंड में 11 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या 5011 है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तिहत्तर सौ सात है। भारत में एक लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ तिरपन नए केस मिले हैं। भारत में तीन लाख अड़तीस हज़ार तेरह मरीज की मौत हुई है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह लाख आठ हज़ार सात सौ सोलह है। वहीं भारत में दो लाख ग्यारह हज़ार सात सौ पचास मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में भी बारह सौ बहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में 532 नए केस मिले हैं, जो रांची से 60, बोकारो 27, चतरा 24, देवघर 22, धनबाद 28, दुमका 1, पूर्वी सिंहभूम बावन, गढ़वा नौ, गिरिडीह सत्रह, गोड्डा बारह, गुमला पच्चीस, हजारीबाग छियालीस, जामताड़ा छः, खूंटी उन्नीस, कोडरमा तेरह, लातेहार अट्ठाईस, लोहरदगा ग्यारह, पाकुड़ तीन, पलामू दस, रामगढ़ बारह, साहिबगंज बीस, सरायकेला तेईस, सिमडेगा उनचास और पश्चिमी सिंहभूम से पंद्रह मरीज मिले हैं। पंचायत चुनाव कराने पर मंत्री आलमगीर की बड़ी घोषणा। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि राज्य में कोरोना का प्रकोप यदि घट जाता है तो साल के अंत में पंचायत चुनाव हो जाएगा। बता दें, मंत्री बुधवार को पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पंचायत को बीते जनवरी माह में ही छः माह का एक्सटेंशन दिया गया था। इसका कार्यकाल 31 जुलाई को समाप्त हो रहा है। बता दें कि राज्य में त्रिस्तरीय पंचायतों का कार्यकाल जनवरी में समाप्त होने के बाद केंद्र सरकार से अनुमति लेकर इसे छः माह के लिए कमेटियों के हवाले किया गया था। वह अवधि भी समाप्त होने को है। स्वास्थ्य मंत्री ने की केंद्र सरकार से फ्री टीकाकरण की मांग। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को वीडियो जारी कर केंद्र सरकार से पूरे देश में फ्री वैक्सीन देने का आग्रह किया है। गुप्ता ने कहा कि जब केंद्र सरकार ने बजट में पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने के लिए आवंटित किया था तो फिर आज क्यों तीन तरह के टैरिफ लाए गए हैं। उन्होंने कहा कि बजट भाषण में वित्त मंत्री फ्री वैक्सीन के नाम पर और भाजपा नेताओं ने पाँच राज्यों के चुनाव में फ्री वैक्सीन देने का चुनावी नारा बुलंद किया। उन्होंने कहा कि जब देने की बारी आई तो केंद्र सरकार के लिए अलग, राज्य सरकार के लिए अलग और प्राइवेट संस्थाओं के लिए अलग टैरिफ लागू कर दिए। रिम्स को घोषित किया गया सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। झारखंड में कोरोना की संभावित तीसरी लहर और इसके बच्चों पर पड़ने वाले संभावित प्रभाव के मद्देनजर राज्य सरकार ने तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए रिम्स को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस घोषित कर दिया गया है। बता दें, राज्य के सबसे बड़े अस्पताल के तीन विभागों को इसमें शामिल किया गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के आईईसी कोषांग के राज्य नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बुधवार को मीडिया से ऑनलाइन बातचीत में यह जानकारी साझा की। सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि रिम्स को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस घोषित करते हुए इसके तीन विभागों को इसमें शामिल किया गया है। इसमें नियोनेटोलॉजी, पेडियाट्रिक और centre of excellence for management of SAM children शामिल हैं। झारखंड में छः या सात से शुरू होगा निमोनिया का टीकाकरण। झारखंड में छः या सात जून से निमोनिया का टीकाकरण किया जाएगा। सिद्धार्थ त्रिपाठी ने इस बाबत जानकारी देते हुए बताया कि टीकाकरण के लिए सतहत्तर हज़ार दो सौ वैक्सीन जिले को भेज दी गई है। जिलों में प्रखंड स्तरीय ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हो गया है, जो दो या तीन दिनों में पूरा हो जाएगा। इसके बाद निमोनिया का टीकाकरण प्रारंभ होगा। उन्होंने बताया कि निमोनिया की वैक्सीन पहली बार राज्य में दी जा रही है। इस क्रम में डेढ़ माह के शिशु को पहली डोज, साढ़े तीन माह में दूसरी डोज और नौ माह में बूस्टर डोज दी जाएगी।
पंद्रह जिलों की तरह अन्य नौ जिलों में भी छूट की अनुमति मिले व्यापार मंडल। फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया व्यापार मंडल के प्रदेश महासचिव दीपेश कुमार निराला ने मुख्यमंत्री Hemant soren के ट्वीट कर झारखंड में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह यानी आंशिक लॉकडाउन को 10 जून तक आगे बढ़ाए जाने के निर्णय का स्वागत किया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि झारखंड के पंद्रह जिलों में जिस प्रकार सभी व्यावसायिक गतिविधियों को खोलने की छूट की अनुमति दी गई है, उसी प्रकार अन्य नौ जिलों में भी सभी व्यावसायिक गतिविधियों को भी खोलने की शीघ्र अनुमति प्रदान की जाए। लोहरदगा में हार्डकोर नक्सली गिरफ्तार। नक्सल विरोधी अभियान के दौरान लोहरदगा जिले के सेरेदांग थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। बता दें, पुलिस ने एक हार्डकोर भाकपा माओवादी के नक्सली को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार नक्सली विस्फोटक बरामदगी के मामले में फरार चल रहा था। बता दें, गिरफ्तार नक्सली को मेडिकल जांच के बाद न्यायिक हिरासत में मंडल कारा लोहरदगा भेज दिया गया है। झारखंड में ब्लैक फंगस के पाँच मरीज मिले। झारखंड में बुधवार को ब्लैक फंगस के पाँच नए मामले सामने आए हैं। बता दें, इनमें दो मरीजों में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि तीन मरीज संदिग्ध हैं। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बुधवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अभी तक ब्लैक फंगस से राज्य में तेरह मरीज ठीक होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं, जबकि अभी तक राज्य में बारह मरीजों का मौत हुई है। सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि ब्लैक फंगस के कुल इक्यानवे केस झारखंड में हैं। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के उल्लंघन मामले में बुधवार को तीन लाख सड़सठ हजार की वसूली। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को लेकर पूरे राज्य में jharkhand police लगातार विशेष अभियान चला रही है। बता दें, अभियान के क्रम में बुधवार को स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का उल्लंघन करने और बिना मास्क के लोगों से कुल तीन लाख सड़सठ हजार चार सौ पचास रुपया जुर्माना वसूला गया। बता दें, राज्य भर से चार सौ इकहत्तर लोगों ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का उल्लंघन किया। रांची में दस लाख लोगों की हुई मेडिकल स्क्रीनिंग। रांची जिला में पिछले दस दिनों में करीब दस लाख लोगों की मेडिकल स्क्रीनिंग की गई है। बता दें, उपायुक्त छवि रंजन के निर्देश पर एंटीजन टेस्ट अभियान के तहत पंचायत स्तर पर बनाई गई टीम ने नौ लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ तिरपन लोगों की मेडिकल स्क्रीनिंग की। जानकारी के अनुसार इक्कीस मई से दो जून तक इन सब की मेडिकल स्क्रीनिंग की गई। साथ ही जिला के सभी प्रखंडों में तैंतीस हज़ार एक सौ पैंतीस लोगों का रैपिड एंटीजन टेस्ट किया गया। इनमें एक सौ पंचानवे लोग कोविड पॉजिटिव पाए गए, जबकि बत्तीस हज़ार नौ सौ चालीस लोग निगेटिव पाए गए हैं। jac board की परीक्षा रद्द करे हेमंत सरकार, दीपक प्रकाश। कोरोना संक्रमण के प्रभाव और झारखंड एकेडमिक काउंसिल छात्रों की सुरक्षा को लेकर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सांसद दीपक प्रकाश ने जैक की परीक्षा रद्द करने की मांग की है। उन्होंने बुधवार को कहा कि देश के लाखों छात्रों की सुरक्षा को देखते हुए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में सीबीएसई बोर्ड की बारहवीं की परीक्षा को रद्द करने का सराहनीय निर्णय लिया गया है। इस निर्णय से देश के छात्रों को बड़ी राहत मिली है।
झारखंड पहुंची कोविशील्ड की दो लाख दस हजार डोज। कोरोना महामारी को रोकने के लिए झारखंड में टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। बता दें, केंद्र ने बुधवार को झारखंड को कोविशील्ड के टीके की दो लाख दस हजार डोज उपलब्ध कराई है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर यह खेप पहुंचा है। बताया जाता है कि जल्द ही केंद्र की ओर से और टीके उपलब्ध कराए जाएंगे। झारखंड में तीन जून से शुरू होगी रजिस्ट्री। राजधानी रांची सहित पूरे राज्य में बंद पड़ी रजिस्ट्री का काम गुरुवार से एक बार फिर शुरू होगा। बता दें, झारखंड दस्तावेज नवीस संघ के अध्यक्ष नित्यानंद राय ने बुधवार को कहा कि निबंधन कार्यालय में कार्यरत दस्तावेज नवीस संघ के सदस्यों को दोबारा कार्य शुरू करने का निर्देश जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही राज्य भर के दस्तावेज लेखकों को सख्त हिदायत दी गई है कि वे कोरोना से बचाव के लिए सरकार द्वारा तय की गई गाइडलाइन का पालन करें और निबंधन कार्यालयों में भीड़ भाड़ की स्थिति न होने दे। धन्यवाद।